अंग्रेजी हुकूमत में सन 1900 में फर्रुखाबाद नगर का सर्वे करा नक्शा तैयार कर खसरा मुकम्मल किया गया, जो कि आज अदालतों में मान्य है। सन 1916 में म्यूनिस्पिलिटी ला पास किया गया। फर्रुखाबाद को सर्वप्रथम वार्ड सदस्य चुनने के लिए सीमित मताधिकार सन 1900 में मिला। चुने हुए म्यूनिसिपल सदस्यों को अपना चेयरमैन चुनने का अधिकार मिला। 1938 से 45 तक नवाब सैयद हैदर जान साहब चेयरमैन रहे। 1937 में जनपद को राजनीति का केंद्र बनने का सौभाग्य मिला। 1937 में ही उत्तर फर्रुखाबाद का प्रतिनिधित्व श्रीमती उमा नेहरू ने किया। इसी वर्ष दक्षिण फर्रुखाबाद का प्रतिनिधित्व बलवंत सिंह सूवा निवासी सुखसेनपुर ने किया। आगरा, फर्रुखाबाद इटावा को मिला संसदीय सम्मिलित क्षेत्र बनाया गया। पहला प्रतिनिधित्व आदित्य खान ने किया। 1946 में इस संयुक्त क्षेत्र का प्रतिनिधित्व सैयद जाकिर ने किया। 1937 व 1946 में संयुक्त क्षेत्र का प्रतिनिधित्व मोहम्मद सुल्तान आलम खानन ने कांग्रेस के प्रत्याशी जलील खानन को परास्त कर किया। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद फर्रुखाबाद एक संसदीय क्षेत्र बना, इसे प्रतिनिधित्व दिया गया। आज़ादी मिलने के बाद जैसी उम्मीद थी वैसा विकास कार्य नहीं हुआ। स्वतंत्रता के बाद उन्नीस सौ इक्यावन बावन में पहली बार लोकतांत्रिक चुनाव हुए। पंडित मूलचंद दुबे तीन बार एमपी रहे, लेकिन फर्रुखाबाद आगे नहीं बढ़ पा रहा था। उन्नीस के उपचुनाव में डॉक्टर राम मनोहर लोहिया ने कांग्रेस के डॉक्टर केसकर के विरुद्ध जीत प्राप्त की। इस चुनाव में दो महत्वपूर्ण गेम चेंजर विकास कार्य हुए। फर्रुखाबाद रेलवे स्टेशन का ओवरब्रिज चुनाव के दौरान 15 दिन में तैयार किया गया था। दूसरी ओर डॉक्टर लोहिया ने गंगा नदी पर ब्रिज बनवाने का वादा किया। गंगापा हरदोई, शाहजहांपुर, बरेली व बदायूं जिलों तक आवागमन हेतु न तो कोई पक्की सड़क थी और न ही रेल यातायात का कोई साधन। चीन बॉर्डर नजदीक होने पर भी समुचित यातायात न होने के कारण सेना को परेशानी उठानी पड़ती थी। ऑफ सीजन में पेंटून ब्रिज बनाया जाता था। डॉक्टर लोहिया फर्रुखाबाद के विकास कार्य के लिए विभिन्न जिलों से सीधे संबंध हेतु ब्रिज की महत्ता समझ चुके थे। उन्होंने इसे यातायात व रेल दोनों को युद्ध स्तर पर बनवाने का वादा किया। दो वर्षों में रामगंगा व गंगा ब्रिज बनवाकर वादा पूरा किया। रेलवे ब्रिज का सर्वे भी अब तक कई बार हो चुका है, लेकिन अभी तक बनकर तैयार नहीं हुआ। यदि मौजूदा ब्रिज नहीं बना होता तो गंगापा के पांच जिलों से दिल नहीं जुड़ते।
डॉक्टर लोहिया जिस समुचित विकास की बात करते थे वह रेलवे ब्रिज बनने के बाद ही पूरा होना था। भौगोलिक रूप में फर्रुखाबाद की स्थिति व रेल ट्रांसपोर्ट में पिछड़ने के कारण यह क्षेत्र विकसित नहीं हो सका। आज अगर यहाँ इंडस्ट्री नहीं है तो इसका कारण उस समय रेल व रोड यातायात का अभाव ही था। अब समय आ गया है कि गंगापा व चीनी बॉर्डर को रेल ट्रांसपोर्ट अधारा फर्रुखाबाद के माध्यम से सीधे दिल्ली से जोड़ा जाए। गंगा एक्सप्रेस हाईवे को फर्रुखाबाद से होकर गुजरना था, लेकिन सांसदों व विधायकों की पैरवी न होने की वजह से इसे शाहजहांपुर ले जाया गया। सलमान खुर्शीद फर्रुखाबाद से दो बार सांसद चुने गए, लेकिन अपने कार्यकाल में उन्होंने फर्रुखाबाद के हुनर की पहचान जरदोजी व प्रिंटिंग वर्क को मरने नहीं दिया, जिसकी वजह से लाखों की संख्या में कामगारों की रोजी रोटी चलती रही। नोटबंदी ने रही सही कसर पूरी कर जरदोजी कामगारों को सड़क छाप बना डाला। कुछ लोगों का यह मानना है कि सलमान खुर्शीद ने जरदोजी या प्रिंटिंग उद्योग के लिए कुछ नहीं किया। हो सकता है वे सही हो, लेकिन सलमान खुर्शीद के सांसद व कंपनी अफेयर मंत्री रहते दोनों उद्योग फल फूल रहे थे, ये भी सही है। इसी नेगेटिव सोच की वजह से सलमान खुर्शीद दोबारा कभी सांसद नहीं बन पाए। लेकिन आज जो सांसद या विधायक है उन्हें भी दो टर्म मिले हैं। सोशल मीडिया पर बैठ रोजाना वथ अडे विश्व पार्टी के प्रचार के अलावा इन्होंने क्या किया है जनता को बताएं। संपूर्ण फर्रुखाबाद तोड़फोड़ खंडहर कर दिया गया। ये सीन से गायब क्यों थे? आखिर क्या कारण है कि फर्रुखाबाद में आज तक डॉक्टर लोहिया के बाद कोई भी समग्र विकास नहीं करा पाया? आज अगर लोहिया जिंदा होते तो यह शहर अपनी कहानी खुद कह रहा होता। फर्रुखाबाद को एक ऐसा सांसद व विधायक प्रतिनिधि चाहिए जिसके पास ग्रामीण फर्रुखाबाद की भौगोलिक व आर्थिक समझ हो, जो स्वयं किसान हो, जो बिना किसी धार्मिक भेदभाव रोजगार पूरक पारंपरिक हुनर आगे बढ़ाने में सहायक हो।
अगर पोस्ट पसंद आए तो लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल बटन दबाना न भूलें।